हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल the divine tarot में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब हैप्पी होंगे, पॉजिटिव फील कर रहे होंगे, पॉजिटिव सोच रहे होंगे। सो, अभी जो रीडिंग करने जा रही हूँ ये है सिंह राशि यानी कि लियो राशि वालों के लिए। देखेंगे फरवरी का महीना ओवरऑल कैसा रहेगा, ठीक है, उनके लिए। ये reading sun sign, moon sign, rising sign, लग्न राशि, ascendant sign, date of birth, जैसे चाहे वैसे आप देख सकते हैं इस रीडिंग को, ठीक है। और उसके अलावा ये रीडिंग जनरल है, ज़रूरी नहीं कि सब लोग के लिए रिजोनेट करे, पर मोस्ट ऑफ द टाइम कर ज़रूर जाती है, ठीक है। So let's start with the reading. Universe मुझे बताएं सिंह राशि वालों के लिए फरवरी के महीने में ओवरऑल क्या एक्सपेक्टेड है। Judgement, knight of cups, four of swords, high priestess, page of wands, king of wands, knight of wands, sun, three of cups, three of wands, ace of cups, four of pentacles, seven of uh, seven of swords, bottom of the deck. Let's see आप लोगों के लिए यूनिवर्स का मैसेज क्या है। यूनिवर्स सिंह राशि वालों के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे फरवरी के लिए, फरवरी के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे फॉर सिंह राशि। The energy is gaining momentum. Hmm, waxing moon, okay. So Singh राशि वालों, आप लोगों की एनर्जी में आप लोगों का रीबर्थ होता हुआ दिखाई दे रहा है इस महीने। आप लोग जो है काफ़ी ज़्यादा एक न्यू वर्जन, एक न्यू पर्सनालिटी, एक न्यू डेवलपमेंट के साथ नज़र आ रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आपके अंदर देखने को मिलेंगे और ये चेंजेस आप खुद लाएंगे अपने अंदर। स्पिरिचुअलिटी की ओर भी आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा, खुद में विश्वास, आपके आपके अंदर का आत्मविश्वास भी बढ़ेगा। कहीं ना कहीं ऐसी एनर्जी है जहाँ पर आप काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव होते नजर आ रहे हैं। मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ आपके करियर की अगर बात करें तो करियर में आप लोगों का दिल जीत लेंगे, ऐसी एनर्जी बन रही है। यानी कि यस, आपकी बातों से, आपकी कम्युनिकेशन से लोग आपसे काफ़ी इंप्रेस होंगे। कोई बड़ा प्रोजेक्ट, प्रेजेंटेशन या आप अपने बिजनेस का प्रपोजल लेकर अगर कहीं जा रहे हैं तो डेफिनेटली सफलता मिल सकती है। ये वो टाइम फ्रेम है जहाँ पर लोग आपकी बात सुनने, मानने को भी इंटरेस्ट लेंगे। लाइक कहीं ना कहीं अगर लोग बात सुन रहे हैं, आपकी बातों से कन्विंस्ड हो रहे हैं, तो सेल्स मार्केटिंग में भी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। यानी कि फाइनेंशियल लेवल पे बहुत अच्छी ग्रोथ रहेगी इस महीने। जो भी अगर आपके माइंड में कोई प्रोजेक्ट है, कोई प्रोडक्ट है कि जो आप सेल करना चाहते हैं, उस पर सफलता मिलेगी। कोई टारगेट है तो टारगेट पूरे होंगे।
हाँ, फाइनेंसेस बहुत अच्छे तो नहीं होंगे, लेकिन हाँ पहले से बेहतर ज़रूर होंगे। जो लोग जॉब वगैरह के लिए खोज कर रहे हैं, जॉब मिल सकता है, कहीं ना कहीं जॉब मिलने की अपॉर्चुनिटी भी दिख रही है, बट आप और भी ऑप्शंस और अपॉर्चुनिटीज़ को देखते रहें। ऐसा नहीं कि एक ऑप्शन को देखकर सीधा रिजेक्ट करके आ जाए, नहीं, उसे भी बैकअप में रखें और भी ऑप्शंस देखें, क्योंकि और अच्छे अच्छे ऑप्शंस आप लोगों के लिए एक्सपेक्टेड हैं, ठीक है। सो फाइनेंशियल लेवल में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। बात करें आप लोगों के लिए, अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आप लोग पढ़ाई वगैरह कर रहे हैं, तो स्टूडेंट्स के लिए ये महीना इतना अच्छा नहीं है। सोच विचार ज़्यादा रहेंगे, थॉट्स रहेंगे, फेल होने का डर रहेगा या ध्यान कहीं और ही भटका हुआ रहेगा। हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम स्टूडेंट्स के लिए आ सकती है स्ट्रेस में, स्टूडेंट्स के लिए स्ट्रेस के वजह से हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम होगी। ओवरऑल तो लियो राशि वालों के लिए इतनी प्रॉब्लम नहीं है हेल्थ की, पर स्टूडेंट्स का स्ट्रेस के वजह से हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। सोच विचार, फेल होंगे कि पास होंगे, टेस्ट अच्छा जाएगा कि नहीं आएगा, मन नहीं लगेगा। बेसिकली आपका पढ़ाई में मन नहीं लगेगा और पढ़ाई से दूर रहने के दस बहाने ढूंढ लेंगे। और अगर कोई रिजल्ट आ रही है इस महीने आप लोगों के लिए, स्टूडेंट्स की बात कर रही हूँ, तो वो रिजल्ट शायद आपको आपकी एक्सपेक्टेशंस के अनुसार ना लगे, लाइक सेटिस्फैक्शन नहीं फील होगा आपको। भाई बहनों के साथ जो है संबंध इतने कुछ अच्छे नहीं होंगे, आप अपने आप में रहना ज़्यादा प्रेफर करेंगे। आपकी एनर्जी में क्लियरली दिख रहा है कि आप थोड़ा सा भाई बहनों से नेगेटिव हो जाएंगे या भाई बहन आपकी किसी बात से थोड़ा सा नेगेटिव रहेंगे। नेगेटिविटी थोड़ी बहुत देखने को मिलेगी भाई बहनों के बीच में, ज़्यादा एक्सट्रीम भी नहीं बट ठीक ठाक नॉर्मल रहेगा, ठीक है। मदर को लेकर आप काफ़ी केयरिंग रहेंगे, आप अपनी माता जी पे बहुत ध्यान देंगे, माँ भी आप पे आपकी केयर करेंगे, काफ़ी ज़्यादा ही केयर करते हुए आप फोकस करते हुए उन पे नज़र आएंगे। घर वगैरह अगर बाय करना है तो घर को लेकर रिसर्च शुरू होगी इस महीने आपकी, आप रिसर्च करेंगे, तगड़ी रिसर्च, हालांकि बाय करते हुए आप नहीं दिख रहे, लेकिन आप इस महीने बहुत सारी रिसर्च करेंगे। इस महीने आप अपने घर के लोन कैसे होंगे, क्या होगा, इन्वेस्टमेंट्स में क्या रिटर्न होंगे, कुछ मिलना है नहीं मिलना है, इन चीज़ों पे बहुत रिसर्च करते नजर आएंगे। यानी कि जो भी चीज़ आप लेंगे वो सोच सम, सोच समझ कर लेंगे, बिना सोचे समझे नहीं लेंगे। और ये महीना आप बहुत सोच समझ कर रिसर्च करेंगे, चाहे एक गाड़ी क्यों ना लेनी हो, आप उस पर बहुत अच्छी खासी रिसर्च करेंगे। तो ये महीने आप इनिशिएट नहीं करेंगे, रिसर्च ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है। अगर मैं कहूँ तो फैमिली में माहौल कैसा रहेगा, पीसफुल है, शांति है, ज़्यादा स्ट्रेस नहीं है, नॉर्मल है चीज़ें। आप लोगों के लिए घर परिवार में चीज़ें नॉर्मल रहेंगी, ठीक है। अगर मैं आप लोगों के लिए लव अफेयर की बात करूँ तो लव अफेयर के लिए आप में एक न्यू बिगनिंग दिखाई दे रही है, एक न्यू ऊर्जा, न्यू एनर्जी, आपकी सेल्फ ग्रोथ दिखाई दे रही है। तो इस महीने से आप में वो एनर्जी बन रही है जहाँ पर आप प्रयास करना शुरू करेंगे, नई डेटिंग साइट पे या तो अपने अकाउंट बनाएंगे या थोड़ा सा बाहर निकलना शुरू करेंगे, नए नए लोगों से मिलना शुरू करेंगे। हालां हालांकि मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि आप किसी मिस्टर परफेक्ट से मिल ही लेंगे, हाँ बात होगी, पर मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पे फ़िलहाल आप किसी से नहीं कनेक्ट हो रहे हैं। बातचीत होगी, दोस्तियाँ हो सकती हैं, आप फिर भी एफर्ट डालते नज़र आ रहे हैं।
थोड़ा बेटर लाइक कहीं ना कहीं बेटरमेंट आपके अंदर देखने को मिल रहा है तो आप कहीं ना कहीं अप्रोच करेंगे, ट्राई करेंगे। अगर आप लोगों के लिए आप गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हैं तो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में चीज़ें बेहतर रहेगी, पार्टनर के साथ आप अच्छे रहेंगे, आपके पार्टनर आपके साथ रहेंगे। पुरानी बीती बातें या कड़वे बा, कड़वी बातों को बीच में से मतलब लाइक उन चीज़ों को रफा दफा करेंगे और पॉजिटिव चीज़ पे ज़्यादा फोकस करेंगे। जो पॉजिटिव है उन चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान रहेगा। जो भी बीते मनमुटाव है उसे भूल जाने का प्रयास करेंगे। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, मियाँ बीवी के बीच में भी एनर्जी नॉर्मल ही रहेगी, पॉजिटिव ही रहेगी, जो जैसा चल रहा है सामान्य रूप में रहेगा। स्ट्रेस किसी तरीके के नहीं है, नॉर्मल है सब चीज़ें। थर्ड पार्टी सिचुएशन में है जो लोग जो लोग थर्ड पार्टी सिचुएशन का सामना कर रहे हैं, उस थर्ड पार्टी के साथ या आपके कंपटीटर्स या कोई दुश्मन है आपके करियर में, तो उनसे आप बहुत टैक्टफुली डील करेंगे। यानी कि आप उनको वो चीज़ें नहीं देंगे जो वो आप में देखना चाहते हैं। अब लेट्स से थर्ड पार्टी आपका रिएक्शन चाहती है तो आप रिएक्शन नहीं देंगे। कंपटीटर्स आपको जो है परेशान करके एग्जॉस्ट करना चाहते हैं किसी तरीके से, तो आप परेशान होंगे ही नहीं। यानी कि जो भी लोग आपके ऊपर प्रयास कर रहे हैं कुछ चीज़ों को हावी करने का कि कहीं से आपको प्रॉब्लम हो जाए, आप वो चीज़ें का उन चीज़ों का उल्टा कर रहे हैं, जिसके वजह से आपके ऊपर आपके कंपटीटर्स भारी होने के जगह है उल्टा खुद ही अपना सर पीटते हुए नज़र आ रहे हैं, चाहे वो थर्ड पार्टी क्यों ना हो। सो, कहीं ना कहीं विन विन सिचुएशन आप ही की बन रही है। ट्रैवल वगैरह की इच्छा होगी, डेफिनेटली ट्रैवल करेंगे भी, घूमना फिरना होगा आप लोगों का इस महीने क्लियरली दिखाई दे रहा है। छोटी छोटी ड्राइव्स होंगी या नॉर्मल ट्रैवलिंग होगी। सोलो सोलो ट्रिप हो सकता है आप जाएंगे, क्योंकि यहाँ आप अकेले ट्रैवल करते हुए ज़्यादा दिख रहे हैं। अगर इस महीने बात करूं, जो लोग नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन वालों के लिए मुझे काफ़ी स्ट्रांगली ऐसी एनर्जी बन रही है जहाँ पर दिख रहा है कि कोई तीसरा व्यक्ति आपके जीवन में आ सकता है। कोई तीसरे व्यक्ति का आप ट्राई करेंगे, अप्रोच करेंगे, ऐसी एनर्जी बन रही है। आपके एक्स भी जो हैं उनका भी इंटरेस्ट आपके अंदर आएगा, वो भी आपकी तरफ बहुत अट्रैक्ट होंगे, उनका भी इंटरेस्ट आएगा, वो भी व्यक्ति आपकी तरफ देखने में इंटरेस्ट लेंगे, आपको स्टॉक करेंगे, चेस करेंगे, आपके लिए दीवाने होंगे या दीवानी होंगी। बट मुझे आप नो कॉन्टैक्ट स्थिति में हैं अगर, तो आप एक न्यू अप्रोच की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं, नई अपॉर्चुनिटी, नए नए लोगों से कनेक्ट होते हुए, नए लोगों से मिलते हुए आप ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। खुश हैं, खुद में सेल्फ वर्थ का एहसास है, खुद में बहुत ज़्यादा ग्रैटिट्यूड है, हैप्पीनेस है, काफ़ी ज़्यादा आप अच्छी पोजीशन पे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, हर क्षण को, हर एक समय को, हर एक टाइम फ्रेम को जी रहे हैं खुलकर, कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा है आपका। यहाँ पर अगर मैं आप लोगों के लिए स्टूडेंट्स के लिए बात करूँ, जो लोग हायर स्टडीज़ के लिए नहीं, हेल्थ के लिए पहले बता देती हूँ। हेल्थ के लिए अगर मैं बात करूँ तो हेल्थ आप लोगों की इंप्रोवाइज होगी। इस महीने आपकी फिटनेस अच्छी होगी, पर्सनालिटी डेवलप्ड होगी, हेल्थ की कोई प्रॉब्लम रही है पिछले कुछ टाइम से तो वो सॉल्व होगी। आप बहुत हैप्पी जोन में जा रहे हैं, पॉजिटिव जोन में जा रहे हैं, बहुत हैप्पी रहते हुए, बहुत पॉजिटिव रहते हुए नजर आएंगे इस महीने। कहीं ना कहीं समय आपके अंदर जो है बहुत सारे चेंजेस ला रहा है, बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल भी होते नजर आ रहे हैं, भगवान को लेकर थैंकफुल और ग्रेटफुल होते नजर आ रहे हैं।
यहाँ पर आप लोगों के लिए कहीं ना कहीं हेल्थ वाइज तो चीज़ें अच्छी हैं। स्टूडेंट्स जो लोग हायर स्टडीज़ के लिए जाना चाहते हैं या विदेश यात्रा के लिए जाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए भी मुझे कहीं ना कहीं गुड न्यूज़ मिलती नज़र आ रही है। अगर ट्राई कर रहे हैं तो वहाँ सफलता मिलेगी और सफलता आप जो है मिलने पर लाइक जो भी आपको बाहर की विदेश की पॉसिबिलिटीज़ बन रही है उसको आप सेलिब्रेट भी करेंगे घर वालों के साथ, परिवार या अपने दोस्तों दोस्तों के साथ, किसी के साथ सेलिब्रेट ज़रूर करेंगे। यहाँ पर आप लोगों ने अगर अपनी अपनी ही कंपनी में विदेश के लिए बात की थी तो वो भी पॉसिबल है, वो भी संभव है। वहाँ पे भी आपको लाइक हामी मिल सकती है, अप्रूवल मिल सकता है। ग्रोथ कहीं ना कहीं दिख रही है। करियर में तो आप काफ़ी आगे की तरफ देखते हुए नज़र आ रहे हैं। आने वाले समय के लिए आप खुद भी ऐसी एनर्जी को सेंस करेंगे कि आप आने वाले समय में बहुत बड़ी चढ़ान चढ़ने वाले हैं, बहुत अच्छी पीक देखने को मिलेगी, बहुत अच्छा ग्रो करेंगे और अपनी लाइफ को आप बेटर बनाने का प्रयास कर रहे हैं, which is good कि आप अपनी लाइफ में पीछे जो भी टॉक्सिक है या जो भी ऐसी एनर्जीज जो बहुत ही नेगेटिव हैं, नेगेटिव लोग हैं, उन पर आप ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। आपका ध्यान अपनी ज़िंदगी में और पावरफुल बनने पे होगा। फ्रेंड्स के लिए अगर मैं बात करूँ तो फ्रेंड्स के लिए दयालु रहेंगे, स्वभाव काफ़ी दयालु रहेगा, सबकी मदद करेंगे, जिसको भी आपकी ज़रूरत होगी आप उनके लिए खड़े रहेंगे। नए दोस्त बनाने का भी प्रयास करेंगे। ज़्यादा सोशलाइज आप नहीं करते हुए नजर आ रहे हैं। फ्रैंकली स्पीकिंग मुझे ऐसे दिख रहा है आप अपने आप में ज़्यादा समय बिता रहे हैं या घूम फिर भी रहे हैं तो आप अकेले ही ज़्यादा घूम फिर रहे हैं। अकेले में आप ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं, आप अपने आप में ही इधर उधर घूम रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं। कॉन्फिडेंस लेवल भी अच्छा है आपका, किसी पे निर्भर नहीं है आप बेसिकली। बट येस, फ्रेंड्स के प्रति आपका दयालु स्वभाव ज़रूर दिख रहा है। यहाँ पर अगर आप लोगों के लिए ओवरऑल मैं बात करूँ तो आप अब अपनी लाइफ को सिक्योर और सेफ करने का प्रयास करेंगे इस महीने। इस महीने आपका पूरा प्रयास यह रहेगा कि आप सेफ चले, आप अपनी ज़िंदगी में बस कुछ भी हो जाए, आप कोई भी लाइक आपकी ज़िंदगी में कोई भी कोई तकलीफ़ ना आए, मतलब आपको पेन ना मिले और आप अपनी ज़िंदगी को बेटर करने का प्रयास कर रहे हैं। क्लियरली दिख रहा है कि आप अब नहीं चाहते कि आपकी ज़िंदगी में आ, कोई फेलियर्स, कोई प्रॉब्लम या कोई स्ट्रेस आए, जिसके लिए आप बहुत बेहतर पोजीशन पे खुद को लाइक हील कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं, खुद को बेटर पर्सन बना रहे हैं। आप लोगों के लिए बॉटम ऑफ द डेक में सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी दिख रही है, जहाँ पे रिप्रेजेंट हो रहा है कि काफ़ी सारे आपके पुराने जो मतभेद है वो सॉल्व होंगे, पुराने कोई मनमुटाव बहुत सारे स्ट्रांगली सॉल्व होंगे। और अगर यस, हाँ, मैं सिंगल्स के लिए भी बता दूं, जो लोग के क्रश वगैरह है, क्रश आप में इंटरेस्ट ज़रूर लेगा इस महीने। इस महीने क्रश आपकी तरफ देखता नजर आएगा, आप में इंटरेस्ट लेता नजर आएगा, इवन बहुत प्यारी प्यारी बातें करेगा या करेगी, ऐसी एनर्जी भी बनेगी। सो, थोड़ा सा आप जो है सावधानी से तो चल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर हाँ एक और चीज़ मैं बोलूँगी, थोड़ा सा भी निवेश करने से पहले जो आप वैसे भी रिसर्च कर ही रहे हैं, थोड़ा सावधानी से ही चले। चांसेस है कि इस महीने थोड़े से आपके लिए कोई स्कैमिंग एनर्जी भी बन सकती है, कोई स्कैम करने का प्रयास करेगा। जो लोग शादी वगैरह के लिए ट्राई कर रहे हैं अपनी लाइफ में, शादी वगैरह करना चाहते हैं, उन लोगों के लिए शादी का प्रस्ताव इस महीने आ सकता है। इस महीने एक अच्छी ऑफर या अपॉर्चुनिटी आएगी। ओवरऑल यूनिवर्स का मैसेज आप लोगों के लिए क्या है?
The energy is gaining momentum, यानी कि आपकी ऊर्जाएं अब आपको ज़िंदगी में आपको और पावरफुल बना रही हैं और धीरे धीरे आप अपनी ज़िंदगी के उस स्तर पर पहुंचेंगे जहां पर आपको पहुंचना था बहुत पहले से, यानी कि मंजिल के आप काफ़ी करीब आ चुके हैं जहां पर आपको ग्रोथ, अबंडेंस और बहुत सारी ब्लेसिंग्स मिल सकती हैं। ठीक है, सो ये थी आप लोगों की रीडिंग। अगर आप लोगों को रीडिंग पसंद आई आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं, ढेर सारा प्यार दे सकते हैं। उसके अलावा अन्य कोई जानकारी अगर आप लोग चाहते हैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अभी के लिए इतना ही, मैं चलती हूँ, अपना ध्यान रखें, मुस्कुराते रहें। बाय, टेक केयर, ओम साई राम।